Hi friends, welcome back to ये channel useful tips and tricks for home. Tip है प्रेशर कुकर के इस विसल को लेकर। जब भी इस प्रेशर कुकर में विसल हो जाती है, कई बार ओवरफ्लो इसमें से खाना हो जाता है, तो इस सीटी से ये बाहर निकलता है और इसी के कारण कुकर की ये जो सीटी होती है काफ़ी ख़राब होने लगती है, चिपचिपी हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है। तो इस कुकर की सीटी को प्रॉपर तरीके से कैसे क्लीन करें, तो इसके लिए ये पूरी डिप हो जाए इतना गर्म पानी हमें किसी बर्तन में लेना है। गर्म पानी लेने के बाद सबसे पहले हम इसमें डालेंगे खाने का सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा जो हम पकोड़ाज वगैरह में डालते हैं। तो एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा हम इसमें ऐड करेंगे। इसी के साथ साथ दो से तीन ड्रॉप डालेंगे बर्तन धोने के लिक्विड के। लिक्विड नहीं है तो यहाँ पर आप थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब इस विसल को इस गर्म पानी में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम ऐसे ही सोक करने के लिए रख देंगे। इसके बीच में आप इसी विसल को एक बार पलट दें ताकि सभी तरफ से ये विसल अच्छी तरीके से भीग जाए। बीस मिनट के बाद अब आप देखोगे कि इस विसल के अंदर जो भी डर्ट जमा हो गई थी सारी इस पानी में अब जमा हो गई है। पानी का रंग भी बदल गया है और सिर्फ इस सॉल्यूशन में कुछ देर भिगोने से ही ये विसल काफ़ी हद तक क्लीन हो गई है। अब जो भी डर्ट इसमें बची हुई है इसे क्लीन करने के लिए आप कोई सॉफ्ट ब्रिसल्स का टूथब्रश या फिर सॉफ्ट स्क्रबर ले लें और इस विसल को आप अच्छी तरीके से क्लीन कर लें। इसके अंदर टूथब्रश बहुत ही आसानी से क्लीन कर देता है, तो टूथब्रश का भी आप ज़रूर इस्तेमाल करें और सबसे लास्ट में साफ पानी से धोकर आप इसे ड्राई कर लें। तो आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया ये विसल क्लीन हो जाएगी। तो कम से कम हफ्ते में एक बार इस मेथड का इस्तेमाल करके आप कुकर की इस विसल को ज़रूर क्लीन करें ताकि आपका कुकर काफ़ी लंबे समय तक चले। तो प्रेशर कुकर की विसल क्लीन करने का ये तरीका क्या आपको पता था? हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। जैसे जैसे गर्मियों का सीज़न बढ़ता जाता है वैसे वैसे हरी सब्जियां और ये जो धनिया होता है काफ़ी महंगे होने लगता है। कुछ दिनों के बाद तो ये महंगे होने के साथ साथ मिलना भी मुश्किल हो जाता है। तो क्यों ना अभी थोड़ा बहुत सस्ता है तो ये धनिया हम अभी से स्टोर करके रखें। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया फ्रेश ताज़ी हमने यहाँ पर हरी धनिया ले ली है। तो इसका जो रूट पार्ट है इसे मैंने कट कर लिया है और इसमें जो भी ताज़े पत्ते हैं और इसका जो डंठल का पार्ट है इसे हमने सेपरेट कर लिया है। इसमें जो भी सड़ी गली कुछ पत्ते हो गए इसे हमने सेपरेट कर लिया है। अब इन दोनों को हम दो से तीन बार पानी से अच्छी तरीके से धो लेंगे। इस हरे पत्तों के साथ साथ हमने स्टेम पार्ट भी ले लिया है क्योंकि सिर्फ हरे पत्ते में ही नहीं इन स्टेम्स में भी काफ़ी पोषण तत्व होते हैं, तो इसे भी हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। तो जितने भी ये स्टेम्स है ये थोड़े बड़े साइज़ के हैं, तो नाइफ़ की हेल्प से हम इसे बारीक कट कर लेंगे और इसी के साथ साथ ये जो हरा धनिया है इसे भी हम बारीक पीस में कट कर लेंगे। अब इस हरे धनिए और स्टेम्स को हम डालेंगे मिक्सी जार में और इसे हम अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। फाइन पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा दरदरा भी आप इसे ग्राइंड करके ले सकते हो। अब ये जो पेस्ट है इसे हम डालेंगे आइस क्यूब बनाने वाले ट्रे में। जी हाँ, जिसमें आइस क्यूब बनता है वहाँ पर इस पेस्ट को आप डालें और जैसे बर्फ़ जमने के लिए हम इसे फ्रीज़र में रखते हैं वैसे ही इस ट्रे को भी हम रखेंगे फ्रीज़र में। तो जैसे बर्फ़ बनकर तैयार होता है, बर्फ़ के क्यूब्स बनकर तैयार होते हैं, ऐसे ही इस हरे धनिए के भी क्यूब्स बनकर तैयार हो जाएंगे। अब इस तैयार क्यूब को आप चाहे तो ऐसे ही ट्रे में ही रख दें या फिर इसे निकाल कर किसी एयर टाइट कंटेनर या फिर जिप लॉक बैग में आप इसे डालकर फ्रीज़र में ही स्टोर करके रखें। ये अगले काफ़ी महीनों तक ऐसा ही फ्रेश बना रहेगा। अब इसमें से कोई भी एक क्यूब अगर आप सब्जियों में डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया और बिल्कुल ताज़े धनिए की तरह ही इसका स्वाद और फ्लेवर आपके सब्जियों में आ जाएगा। अब जब भी धनिया महंगी हो जाए तो अब इस प्रिजर्व किए हुए धनिए को आप इस्तेमाल कर सकते हो। हमारी अगली टिप है पेंसिल शार्पन करने को लेकर। जब भी पेंसिल को हम इस शार्पनर की हेल्प से शार्पन करते हैं तो आपने देखा होगा इस पेंसिल का काफ़ी सारा कचरा जमा हो जाता है, काफ़ी छोटे साइज़ का भी ये होता है। पेंसिल शार्पन करने के बाद इसे साफ़ करने का एक्स्ट्रा का काम हमारा बढ़ जाता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए जब भी आप पेंसिल को शार्पन करें तो उससे पहले शार्पनर को आप लगाएं कुछ इस तरीके का एक बलून। बड़ा से साइज़ का अगर आपके घर में बलून है तो आप उसे लगा लें कुछ इस तरीके से, जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। और इसके बाद इसी बलून के साथ ही आप किसी भी पेंसिल को अगर इस शार्पनर की हेल्प से शार्पन करोगे तो आप देखोगे इस पेंसिल का जो भी कचरा होगा, चाहे छोटा हो या फिर बड़े साइज़ का, सारा कचरा इसी बलून में जमा हुआ आपको दिखेगा। हर बार आपको इसे अब साफ़ करना नहीं पड़ेगा। और हमने यहाँ पर बड़े साइज़ का बलून लिया है। जब तक ये पूरा फुल नहीं हो जाता तब तक आप इसे निकालने की भी ज़रूरत नहीं है। जब ये फुल हो जाए तब आप इसे डस्टबिन में खाली करें। तो पेंसिल शार्पन करने के लिए बलून का ऐसा इस्तेमाल आपको कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। हमारी अगली ट्रिक के लिए किसी बर्तन में आप ले लें थोड़ा सा पानी। सबसे पहले आप इसमें मिलाएं शैम्पू। जो भी शैम्पू आप डेली यूज़ करते हो वही थोड़ा सा शैम्पू हम इसमें मिलाएंगे। इसी के साथ साथ हम इसमें डालेंगे विनेगर। जो भी चाइनीज़ रेसिपीज़ में डाला जाता है या फिर क्लीनिंग प्रोसेस में यूज़ किया जाता है वही विनेगर हम इसमें डालेंगे। विनेगर नहीं है तो कोई बात नहीं, नींबू का रस होगा तो एक से दो चम्मच नींबू का रस आप इसमें डाल सकते हो। इसे अच्छी तरीके से मिला दे। मिलाने के बाद ये जो तैयार सॉल्यूशन होगा इसे हम भरेंगे किसी एम्प्टी स्प्रे बॉटल में। अब आप कहोगे ये जो तैयार सॉल्यूशन है इसका हम कहाँ और कैसे इस्तेमाल करें, तो इसका इस्तेमाल हम करेंगे हमारे किचन में। जी हाँ, डेली किचन में खाना बनाने के बाद हम गैस तो क्लीन करते ही है, लेकिन हफ्ते में दो से तीन बार इस सॉल्यूशन से आप गैस ज़रूर क्लीन करके देखें।
गैस के ऊपर जो ऑयली मसाले के दाग होते हैं, काफ़ी चिपचिपे स्टेन इसके ऊपर आ जाते हैं, तो इसे क्लीन करने के लिए ये सॉल्यूशन बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। तो सबसे पहले इस स्प्रे को आप गैस के ऊपर स्प्रे करें, दो से तीन मिनट के लिए इसे ऐसे ही रख दें। दो मिनट के बाद जैसे नॉर्मली आप किसी कपड़े से गैस को क्लीन करते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसे आप कपड़े की हेल्प से पोंछ दें। इस सॉल्यूशन में हमने नींबू या फिर विनेगर का इस्तेमाल किया है, जिसके हेल्प से गैस के ऊपर अगर कोई मसाले के या फिर चिपचिपे दाग हो गए तो उसे साफ करने में विनेगर बहुत ही कमाल का काम करेगा। इस सॉल्यूशन में हमने शैम्पू का भी इस्तेमाल किया है, जो सिर्फ क्लीनिंग का नहीं, इसे बिल्कुल नए जैसा चमकाने का भी काम करेगा। जैसे कि हम बालों के लिए हेयर शैम्पू यूज़ करते हैं, जिससे हमारे बाल साफ होने के साथ साथ चमकदार भी हो जाते हैं, बिल्कुल वैसे ही इस हेयर शैम्पू की मदद से आप देखोगे आपका जो गैस स्टोव है बिल्कुल अच्छी तरीके से साफ़ हो जाएगा। काफ़ी दिनों के यूज़ के बाद हमारा जो गैस होता है जिसकी चमक बिल्कुल निकल जाती है, पुराना सा लगने लगता है, तो हेयर शैम्पू और विनेगर की हेल्प से आप देखोगे गैस भी आपका बिल्कुल नए जैसा शाइन करने लगेगा। एक ही बार के इस्तेमाल के बाद आपको खुद इसका रिजल्ट एक्सपीरियंस करने मिलेगा। मैं तो कहती हूँ सिर्फ गैस ही नहीं, हमारा जो किचन काउंटर है, फ्रिज है, माइक्रोवेव है या फिर मिक्सर है, ग्राइंडर है, ऐसी चीज़ें जो किचन में होती है, काफ़ी सारे मसाले ऑयल के कारण चिपचिपी हो जाती है, पुरानी सी होने लगती है, इन सारी चीज़ों को साफ़ करने के लिए इस स्प्रे का यूज़ आप ज़रूर करें। हाँ, सिर्फ याद रखिए इन इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के ऊपर डायरेक्टली इसे स्प्रे ना करें, किसी कपड़े के ऊपर आप इसे स्प्रे करें और इसके बाद ही आप इसे साफ़ करें। तो यहाँ किचन काउंटर पर आप खुद देख सकते हो काफ़ी नए जैसा हमारा किचन काउंटर चमकने लग रहा है, बिल्कुल स्मूथ एंड शाइनी और साफ़ हो गया है। तो इस सॉल्यूशन में हेयर शैम्पू का ऐसा इस्तेमाल आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। आज के इस वीडियो में दिखाई गई ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स हमेशा की तरह आपके लिए ज़रूर यूज़फुल रहे होंगे। मेरी ये मेहनत अगर आप तक पहुंची होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब बटन के आगे एक नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए।